यूट्यूब चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अब अपनी जो हमारा कल पेपर हुआ था CTET का फर्स्ट शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उसका पेपर एनालिसिस हम यहाँ पर करेंगे। भाग फिफ्थ यानी पांचवा जो पार्ट आपका आता है जिसमें लैंग्वेज सेकंड आपकी हिंदी होती है, उसके क्वेश्चन के आंसर हम यहाँ पर लगाएंगे। आप भी अपना जो क्वेश्चन पेपर है उसे लेके बैठे उससे क्वेश्चन को आप मैच कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर गद्यांश आता है। गद्यांश से क्वेश्चन हमें यहाँ मैच करेंगे। 121 से लेकर 128 तक जो क्वेश्चन है वो गद्यांश से आपसे बनने वाले हैं। तो गद्यांश आपने अच्छे से पढ़ा होगा, देन अपने आंसर लगाए होंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है 121 कि एआई से शिक्षा जगत भी प्रभावित होगा, यह प्रभाव, तो यह प्रभाव कैसा होता है? नकारात्मक होगा। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है 122 क्वेश्चन कि समूह से भिन्न शब्द क्या है? देखिए यहाँ पर पढ़ाई लिखा है, रात दिन कंकड़ पत्थर, तो सबसे भिन्न क्या है? चाय वाय आपका है। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर राइट हो जाएगा। 123 क्वेश्चन है कि एआई का अर्थ है, तो एआई का जो अर्थ होता है, मीनिंग है, वो क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी होता है। ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट 124 क्वेश्चन है कि गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि एआई ऐसी होनी चाहिए जो, तो एआई कैसी होनी चाहिए कि मानवीय गुणों का संस्कार दे। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 125 क्वेश्चन कि एआई को जन्म देने वाला जो कारक है, जो फैक्टर है, वो क्या है? आवश्यकता है। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 126 क्वेश्चन है, मानवीय शब्द में प्रत्यय है, तो मानवीय शब्द में ये प्रत्यय आपको दिख रहा है, ये आपका है। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 127 क्वेश्चन की एआई शारीरिक श्रम से जुड़े कार्यों पर संभवतः सबसे कम प्रभाव डाले, इनमें से कौन सा कार्य प्रभावित नहीं होगा? खेती बाड़ी आपका प्रभावित नहीं होगा। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 128 क्वेश्चन आता है कि चिकित्सा से जुड़े कार्य करने में एआई भविष्य में क्या क्या सहयोग करेगा, तो कौन सा सहयोग वो करने वाला है? केस हिस्ट्री बना देगा। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 129। अब दोबारा से आपका गद्यांश आता है जिसमें से क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है 129 कि विश्लेषण शब्द का उदाहरण नहीं है, तो कौन सा विश्लेषण शब्द का यानी विशेषण जो शब्द है उसका एग्जाम्पल नहीं होगा, वो इसमें पूछा गया, वो है स्वास्थ्य। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है 130 की प्राण वायु को सशक्त बनाने के अभ्यास डैश में है, तो किस में है? तो वो योग में है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब आता है 131 क्वेश्चन की प्राण वायु शरीर के हर अंग में संतुलित और डैश होकर बहते हैं, कैसे? यानी व्यवस्थित होकर बहती है। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 132 क्वेश्चन है कि बुद्धि में एक प्रत्यय लगने पर शब्द बनेगा, जब हम बुद्धि में एक जोड़ देंगे तो वो बनता है बौद्धिक। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 131 क्वेश्चन है कि जीवन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो सर्वाधिक प्राण और शरीर का सामंजस्य। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर राइट हो जाएगा।
अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन है 134 कि अच्छे स्वास्थ्य का संबंध डैश से है, तो किससे होता है? अच्छा जो स्वास्थ्य होता है उसका संबंध प्राणवायु से होता है। ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट 135 क्वेश्चन है रोग का कारण है, तो प्राणवायु का अंग विशेष में असंतुलन है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट 136 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रियाएं भाषा को अच्छी तरह से लिखना सीखने में शामिल है? तो वो है कि मानस मंथन, मुख्य बिंदु नोट करना, रूपरेखा तैयार करना, प्रारूप लिखना, संपादन और अंतिम स्वरूप देना। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 137 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से त्रिभाषा सूत्र के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो सभी बच्चे अपने विद्यालय शिक्षा मातृभाषा घर की भाषा में शुरू करते हैं और दसवीं पूरी करने तक कम से कम दो और भाषाएं सीखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। 138 क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 138। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 138 है। इसमें पूछा गया आपका क्वेश्चन में कि घोषणात्मक ज्ञान क्या है, कि किसी व्याकरणिक तत्व पर कैसे कार्य किया जाए यह जानना। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट 139 क्वेश्चन है कि सामाजिक विज्ञान की कक्षा में शिक्षार्थी कक्षा में दिए जा रहे वक्तव्य से मुख्य बिंदु समझने की कोशिश करें और मुख्य बिंदु लिख रहे हैं, इस कौशल को क्या कहेंगे? तो ये कौशल को क्या बोला जाएगा? संज्ञानात्मक कौशल बोला जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 140 क्वेश्चन है कि अधिगम प्रतिफल शिक्षार्थियों को समर्थ बनाते हैं, तो कैसे समर्थ बनाते हैं? कि दक्षताओं को मापन के संदर्भ में प्राप्त करना। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 141 क्वेश्चन है कि कक्षा आठ की अध्यापिका एक पाठ्य सामग्री के पांच वाक्यों को दो बार अंग्रेजी में पढ़ती है और शिक्षार्थियों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती है। इसके बाद वह शिक्षार्थियों को चार चार के समूह में काम करने के लिए कहती है कि वे पढ़ी गई पाठ्य सामग्री का पुनर्लेखन करें जो एकदम मूल जैसा ना हो। तो इस गतिविधि को क्या कहेंगे? तो यह गतिविधि क्या होती है? ये आपके अनुच्छेद श्रुतलेख है। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 142 क्वेश्चन है कि कक्षा सात का विद्यार्थी एलम कन्नड़, मराठी, हिंदी और अंग्रेजी चार भाषाएं जानता है। घर में जब वह अपने माता पिता के साथ बात करता है तो प्रवाह के साथ चारों भाषाएं बोलता है और विद्यालय में वह हिंदी, कन्नड़ तथा अंग्रेजी बोलता है क्योंकि उसके मित्र व अध्यापकों को यही भाषाएं आती है। तो इस स्थिति को किस रूप में जाना जाएगा? तो कौन सी? यानी अंतर्भाषा, इंटर लैंग्वेज। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 123। क्वेश्चन नंबर 143 है कि निम्नलिखित में से कौन सी विधि भाषा अधिगम के लिए ड्रिल और भाषा के औपचारिक गुणधर्म में निपुणता को आवश्यक रूप की तरह अनुशंसा करती है? तो कौन अनुशंसा करते हैं? संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर 144 है कि कक्षा 6 की अध्यापिका शब्दावली समृद्ध करने के लिए चम्मच, प्लेट, डिब्बे प्राप्त कक्षा में लेकर आते हैं। इन्होंने दिखाकर वह रसोई में इस्तेमाल होने वाली वस्तुओं का विवरण लिखना चाहती है। भाषा शिक्षण के संदर्भ में इन वस्तुओं को क्या कहेंगे? तो क्या बोला जाएगा कि वास्तविक वस्तुएं रियलिया। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 145 क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षण पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो त्रिभाषा सूत्र के अंतर्गत भाषा के रूप में अंग्रेजी भाषा का अध्ययन, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट आता है 146 क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए प्रश्न को पढ़े और पता करें, पता करें कि यह प्रश्न किस प्रारूप टाइपोलॉजी का है। तो छोटी बालिका की कहानी पढ़ने के बाद आपने उसके दुखों और कठिनाइयों का सामना करने वाले साहस को महसूस किया। आप उस लड़की को उसकी प्रशंसा के लिए पत्र लिखना चाहोगे। लगभग 120 शब्दों में पत्र आपको लिखना है। तो ये हो जाएगा कि पाठ का विस्तार करने वाला प्रश्न एक्स्ट्रापोलेटिव, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट आता है 147 क्वेश्चन कि यहाँ एक ऐसी स्थिति दी जा रही है जहाँ विद्यार्थियों को विषय के प्रति समझ बनाने के लिए विषय के विपरीत वाले दृष्टिकोण से परिचित करवाया जाता है। इस प्रक्रिया द्वारा विद्यार्थियों में किसके विकास का प्रयास किया जा रहा है? तो किसके विकास का प्रयास है? समालोचनात्मक साक्षरता का, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 148 क्वेश्चन है, परभाषा व्यवहार ट्रांस लैंग्वेज क्या है? तो ट्रांस लैंग्वेज क्या होता है कि भाषाओं के शिक्षण अधिगम के दौरान एक भाषा से दूसरी भाषा में व्यवहार करने से संबंधित है, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 149 क्वेश्चन की भाषा अधिगम के बारे में कौन सा कथन सही है? तो कौन सी स्टेटमेंट सही है कि सहजात प्रथम भाषा का ज्ञान द्वितीय भाषा के अधिगम को समर्थित करता है, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 150 कि यह अकादमिक भाषा या विभिन्न प्रकार के विषयों के लिए आवश्यक भाषा में निपुणता से संबंधित है। तो कौन सा संबंधित होगा कि संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा कल्प, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। चलिए आप अपने जो क्वेश्चन है वो मैच कर सकते हो अपने आंसर, और आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपके कितने क्वेश्चन आपके सही रहे। ऑफिशियल आंसर की भी आपकी 15 से 20 दिन में आपके ऑफिशियल आंसर की आने आ जाएगी, तो आप वहाँ से भी अपना जो आंसर है वो मैच कर सकते हैं। चलिए, जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.